कोरबा के परसाभाठा बालको नगर से होकर गुजरने वाली प्रस्तावित फोरलेन सड़क बनाए जाने से मजदूरी कर जीविका चला रहे लोगों के सैकड़ों घर टूट जाने के भय सताने लगा है। वार्डवासियों ने विरोध शुरू कर दिया है। कलेक्टर से मार्ग को परिवर्तित कर बनाए जाने की मांग वार्डवासियों ने की है। दरअसल वार्ड क्रमांक इकतालीस परसाभाठा बालको नगर एक श्रमिक बाहुल्य बस्ती है। यहाँ रहने वाले लोग विभिन्न संयंत्रों सहित रोजी मजदूरी का कार्य कर परिवार का भरण पोषण करते हैं। यहाँ रहने वालों के लिए शासन प्रशासन की ओर से मूलभूत सुविधा जैसे पानी, बिजली, सड़क, सामुदायिक भवन की व्यवस्था की गई है। समय पर मकान कर भी निगम को अदा करते हैं। वार्ड पार्षद संतोष कुर्रे ने बताया कि फोरलेन सड़क बनाने के लिए 50 साल पुरानी परसाभाठा बस्ती को उजाड़ने की बात हो रही है, जो न्याय संगत नहीं है। शासन से प्रस्तावित आदेश के अनुसार राष्ट्रीय राजमार्ग सड़क परसाभाठा बस्ती से होकर गुजरेगी। ऐसा होने पर बस्ती के सैकड़ों लोग बेघर हो जाएंगे। बालको नगर का मुख्य साप्ताहिक बाजार, दुकान, ठेले, गुमटियों के टूट जाने से उनके सामने रोजी रोटी की समस्या उत्पन्न हो जाएगी और लोगों को भुखमरी के दिन देखने पड़ेंगे।
हमारे वार्डवासी को बिना विश्वास में लिए यहाँ फोर लेन का सड़क निर्माण हो रहा है, उसके विरोध में हम लोग आए हैं। और इस सड़क में 2000 घर हमारा टूट रहा है और 700 दुकान, और जितना भी हमारे मतलब छोटे-छोटे बाल बच्चे सब स्कूल में पढ़ रहे, सब बेघर हो जाएंगे। हम लोग कहाँ जाएंगे? इस कारण हम लोग जिलाधीश के पास अपना मतलब दुख लेके आए हैं। इसका निराकरण जल्द से जल्द किया जाए, नहीं तो हम उग्र आंदोलन करेंगे।
बस्ती के लोगों ने कलेक्टर से मांग करते हुए कहा कि फोरलेन सड़क निर्माण के लिए किसी भी गरीब का घर न तोड़ना पड़े, इसलिए जनता की समस्या को ध्यान में रखते हुए मार्ग को परिवर्तित कर फोरलेन का निर्माण किया जाए। घर टूट जाने से स्कूल कॉलेज में अध्ययन कर रहे छात्र छात्राओं को मानसिक पीड़ा से गुजरना उनके भविष्य पर विपरीत प्रभाव डाल सकता है। हालांकि प्रभावित लोग प्रदेश के राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल से मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा है। मंत्री ने उन्हें आश्वासन जरूर दिया है।
कटघोरा से जो फोर लाइन जो आ रहा है, हमारा जो 2000 घर और 700 दुकान का टूट रहा है। वहाँ हम लोग छोटे छोटे बाल बच्चों को लेकर 40 साल हो गए हम लोग वहाँ भी हैं, तो हम लोग कहाँ जाएंगे? कलेक्टर साहब से हम निवेदन कर रहे हैं कि हमारा, हमारा जो घर को नहीं टूटना चाहिए और फोर लाइन को उसको परिवर्तित किया जाए कहीं जगह।
MEDIA4SUPPORT के लिए पूजा साहू की रिपोर्ट।